मैं इसको यहाँ पे देखिए Q2 category में मैडम के पास OEM पैनल हुआ है। कल हम लोग OEM के बारे में बात भी कर रहे थे, तो जैसे कि कल हम लोगों ने देखा नहीं था, बट आज मैडम ने हमें शेयर किया है डिटेल्स क्रेडेंशियल। तो जब वेंडर असेसमेंट कंप्लीट हो जाता है तो आपको नीचे एक OEM पैनल मिलता है, ऐसा लिखा हुआ। दैट मीन्स आप जिस जिस कैटेगरी के लिए अप्लाई किए हो उस उस कैटेगरी का आप एज ए OEM हो, तो उसका डिटेल्स आपको यहाँ मिलता है, जब आप किस कैटेगरी का OEM हो और आपका ब्रांड क्या है। तो ये ब्रांड में मैडम OEM है इस कैटेगरी में, है ना। तो ये कैटेगरी में मैडम OEM है। चलो तो मैडम का हम लोग पहले प्रोफाइल चेक करते हैं कि इसमें मैडम ने ब्रांड और OEM दोनों रिक्वेस्ट डाला है कि नहीं। तो हमें कहां से मिलेगा, more brand and OEM request. तो देखिए मैडम का ये जो रिक्वेस्ट है ब्रांड एंड OEM मैडम का दोनों अप्रूव्ड है। मैंने आप लोगों को उस दिन बताया था कि जब भी आप अप्लाई करोगे ब्रांड एंड OEM ये दोनों अप्रूव होना चाहिए। यदि आप OEM हो तो तभी आप सिर्फ ब्रांड अप्रूवल होगा, OEM अप्रूवल नहीं होगा। दैट मीन्स तब आप जो है आप product as a reseller upload कर पाओगे OEM होने के बाद भी। इसके लिए आपको दोनों अप्रूव होना चाहिए, ब्रांड भी और OEM भी। तो कैटलॉग देखते हैं। मैडम को जैसे बोल रही थी कि मुझे OEM में प्रॉब्लम आ रहा है, है ना। तो catalogue product add new offering, process same है, कुछ प्रोसेस में चेंजेस नहीं है। मैडम का कैटेगरी है ये वाला, हमने ये कैटेगरी ले लिया। अभी मैडम का ब्रांड देखते हैं, किस ब्रांड में है मैडम का, के एफ इंटरनेशनल, है ना। मैडम को देखते हैं, अभी यही ब्रांड हमें लेना पड़ेगा। ब्रांड ऑटोमेटिकली आ गया यहाँ पे इंटरनेशनल। क्या भी हम लोग यहाँ पे एज ए अभी मैडम के अकॉर्डिंगली हम लोग तो नहीं है, बट हम लोग सिलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे स्पेसिफिकेशन 1 से 500, मान लीजिए 400 लीटर का है, एलसीडी है, सिंगल फेस है, 50 टू 100 है, ये 100 है और 100। मैडम हम लोग आ, मतलब रैंडमली कोई भी ले ले रहे हैं, आप प्रॉपर जब आप डालें
हाँ हाँ ठीक है सर।
ये स्पेसिफिकेशन हम लोगों ने अपने अकॉर्डिंगली ले लिया और save and proceed, proceed with new item, क्योंकि हम कभी भी OEM रहेंगे। मॉडल सेम हम लोग डाल देते हैं मान लीजिए, ओके। देखिए जो डालेंगे हमने बताया था वो यहीं पर आ जाएगा। अभी फिलहाल हम लोग इसको छोड़ देते हैं, नो करके सेव एंड प्रोसीड कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे प्रोडक्ट क्या आ गया मेरे पास, ये यहाँ पे एज ए OEM आ गया, यहाँ एज ए रीसेलर नहीं आया। आगे का प्रोसीजर वही रहेगा जैसे कि हम लोगों ने कल के क्लास में लेक्चर में डिफाइन किया था। क्लियर है? एज ए OEM मैडम क्लियर है आपका,
Yes sir.
है ना? यदि आपको कोई रिक्वेस्ट आता है अभी, जैसे कि कोई आपका पेयर करना चाहता है, कोई रिक्वेस्ट आता है, तो यहाँ से आपको मिलेगा मैनेज रीसेलर। यहाँ से आप अप्रूव कर सकते हो किसी को भी, किसी को भी अप्रूव करना है तो आप यहाँ से अप्रूव कर सकते हो। यहाँ पे उसका डिटेल्स आएगा। मान लीजिए आपको ऑथराइजेशन नंबर शेयर करना है, जो हम लोग बोलते हैं ऑथराइजेशन नंबर, है ना, तो यहाँ से आप ऑथराइजेशन अपलोड कर सकते हो। जैसे देखो यहाँ पे डाउनलोड एक सैंपल फाइल होगा ऑल ऑथराइजेशन का, आप यहाँ पे ऑथराइजेशन नंबर डाल सकते हो। जैसे कि ये कैटेगरी है, दिखाता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना मैडम इसमें?
No no sir.
हाँ ठीक है, तो मैं एक आप ऑथराइजेशन नंबर इशू करके दिखाता हूँ। देखिए मान लीजिए वन टू थ्री फोर फाइव बोल के हम लोग एक ऑथराइजेशन नंबर डाल देते हैं, ठीक है। ऑथराइजेशन एजेंसी, तो मान लीजिए ब्रांड है मैडम का, यही ब्रांड का हम लोग डाल देते हैं सेम। ये मैं ऑथराइजेशन दे रहा है, ओके, कब से कब तक दे रहे हैं ऑथराइजेशन, तो हम लोग जो दे रहे हैं मान लीजिए आज दे रहे हैं दो हजार बाईस बारह और वन, वन मंथ से, है ना। ये ऑथराइजेशन दे रहे हैं, कब तक दे रहे हैं, मान लीजिए हम लोग एक साल के लिए दे रहे हैं टू थाउजेंड थर्टीन तक, ओके। सॉरी यहाँ पे देखिए क्या है, वैलिड फ्रॉम ऑथराइजेशन डेट एक बारह, ये भी एक बार आएगा, सॉरी कॉपी, और ये वाला इधर आ जाएगा, है ना। हम लोग एक बारह से ऑथराइजेशन इशू कर रहे हैं, फ्रॉम कब से कब तक, ये हम लोगों ने डाल दिया। ऐसे आप मल्टीपल भी डाल सकते हो, जितना चाहिए उतना ऑथराइजेशन आप डाल सकते हो। डाउनलोड होने के बाद इसको सेव कर दीजिए मल्टीपल, और ये फाइल को अपलोड कर दो, upload CSV, download all authorization और सबमिट। देखिए अपलोड, ये ऑथराइजेशन नंबर यहाँ पे आ गया। अभी हम एक प्रोफाइल खोलते हैं, ठीक है। यदि इसको डीएक्टिव, हम इसको बाद में निकालने का भी प्रोसेस बता देंगे तो निकल भी जाएगा। देखिए हम और एक प्रोफाइल खोलते हैं, मेरा ही जेम लॉगिन करता हूं मैं यहाँ पे, ओके, और हम लोग यहाँ पे डाल देते हैं और इसको सबमिट कर देंगे। सॉरी एक मिनट है, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या, हम लोगों ने क्या किया था, एक ऑथराइजेशन नंबर इशू किया था। वो ऑथराइजेशन हमने आपको डालने का भी तरीका बताया था कल के क्लास में। मैं एकदम यहाँ पे मैडम का मिला मुझे, इसलिए मैं आपको डायरेक्ट लाइव बता रहा हूँ ये चीजें। हम लोग कहाँ पे डालेंगे फिर ऑथराइजेशन नंबर, माई एक्शन में, रीसेलर पैनल में।
कल आप लोग को जो बहुत सारे कंफ्यूजन थे कैसे मिलेगा ऑथराइजेशन नंबर किस तरीके से, तो वो आपको दिखा रहा हूँ। किस कैटेगरी के लिए ऑथराइजेशन नंबर है, तो ये कैटेगरी के लिए। कहाँ गया कैटेगरी? कैटेगरी मुझे पता चल जाएगा यहाँ से, ये कैटेगरी में है, देखिए ये कैटेगरी में है, तो ये कैटेगरी में ऑथराइजेशन नंबर मिलेगा। ओके, कौन सा ब्रांड का है, तो मैडम का वही ब्रांड मुझे लेना पड़ेगा। हाँ अहमद सर बोलिए ना। One two three four five है ना, ये ऑथराइजेशन नंबर हम लोगों ने डाला था। अब ये देखो रिक्वेस्ट करूंगा तो ये एक्सेप्ट कर लेगा। आ गया क्या? अभी इस ब्रांड के इस कैटेगरी में इसी ब्रांड का प्रोडक्ट हम लोग बेच सकते हैं। यदि मैडम के पास ऑलरेडी कोई प्रोडक्ट डाला हुआ है तब, नहीं डाला है तो मैडम डालने के बाद हम लोग इसको बेच पाएंगे। हो गया। अब यहाँ से ब्रांड देख सकते हैं कौन सा ब्रांड में अवेलेबल है। ऑलरेडी कल हम लोगों ने किया था, इसलिए मैं थोड़ा फास्ट ले रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी ये प्रोसेस हम लोगों ने कल डिस्कशन कर लिए थे क्लास में। तो ये एक मैडम का प्रोडक्ट है। मैं इस प्रोडक्ट को देखो Q2 होने के बाद भी अभी पेयर कर पाऊंगा क्योंकि इसका मेरे पास ऑथराइजेशन नंबर आ गया। सेल दिस आइटम आ रहा है सेम। अभी यही वाला प्रोडक्ट मेरे पास अभी तुरंत निकल जाएगा। देखिए अभी मैडम के पास से निकाल देता हूँ, यहाँ से ये वाला भी यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, निकल गया। अभी तुरंत मेरे पोर्टफोलियो में देखो, माय अकाउंट में जाओ, अभी मैं फिर से ये प्रोडक्ट और बेच नहीं पाऊंगा। मेरे पोर्टफोलियो से वो ऑथराइजेशन नंबर निकल गया, देखो निकल गया, चला गया तुरंत। तो डिपेंड ओईएम जब तक चाहे आपको तब तक दे सकता है, जब चाहे तब निकाल सकता है। यहाँ पे मैडम के पास ओईएम पैनल है, इस तो मैंने आपको ओईएम पैनल रिलीज करने से, ऑथराइजेशन नंबर इशू करने से नंबर से लेके डालने तक और फिर निकालने तक का पूरा प्रोसीजर बताया। पहले मैडम का क्वेरी ले लेता हूं क्योंकि ये, बोलिए मैडम, क्लियर है मैडम क्वेरी आपका?
अभी जो आपने प्रोडक्ट ऐड करके दिखाया वो अभी कहाँ दिख रहा है बताइए ना, क्योंकि
कैटलॉग में, प्रोडक्ट में, सर्च माय ऑफरिंग। अच्छा, आपका प्रोडक्ट जो ऑलरेडी पब्लिश्ड है वो बोल रहे हैं या?
नहीं अभी आपने ऐड करके दिखाया ना एक कुछ रैंडम।
अच्छा वो सर्च माय ऑफरिंग, हाँ हाँ मैडम देखो अभी वो ड्राफ्ट में पड़ा रहेगा, ड्राफ्ट प्रोडक्ट। यहाँ पे देखिए ये वाला मैंने गलत नाम डाला, बट आप यहाँ से उसके बाद वहीं से आप कंटिन्यू कर सकते हो, है ना।
अच्छा ओके।
आ गया ना?
हाँ।
जो भी एडिट करना है आप एडिट यहाँ से भी कर सकते हो, सेव करेंगे तो ये आपका प्रोसीजर हो जाएगा।
ओके।
आपको कोई तकलीफ होगा तो उस प्रोडक्ट मैं आपका अपलोड करके बता दूँगा, यदि आपको ऐसा कुछ लगा तो, तो आप मुझे उसका डिटेल शेयर कर देंगे तो एक प्रोडक्ट आपके प्रोफाइल में अपलोड मार दूंगा।
हाँ, उसके वो पिक्चर्स वगैरह भी चाहिए ना सर, फोटोज?
हाँ, मुझे स्पेसिफिकेशन वगैरह सब डिटेल्स वगैरह आपको शेयर करना पड़ेगा ना।
हाँ। हाँ।
ओके, हाँ मसूर सर बोलिए ना। मशकूर सर, मशकूर अहमद सर, ठीक है। रवि सर बोलिए।
सर जिस तरह आपने ओईएम रीसेलर का ये प्रोफाइल बंद कर सकता है, वैसे ही रीसेलर कहाँ कहाँ ये बिड कर रहा है वो सारा डिटेल भी देख पाएगा?
नहीं, वो नहीं पता चलेगा, सिर्फ ऑथराइजेशन नंबर यूज कर रहा है कि नहीं वो पता चलेगा, और वो कभी भी निकाल सकता है। बीड कर रहा है ये पता नहीं चलेगा।
जो और हमने जो कैटलॉग प्राइस रखा रहेगा समझो ओईएम ने, तो उसको वो कम पे भी बेच सकता है या ज्यादा पे भी बेच सकता है, सब ऑप्शन है।
हम्म, हाँ दे सकता है ना वो तो। सर पेयर करते वक्त आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल है ना, वो तो नॉर्मल पेयर का प्रोसेस हो गया, वो तो आप कितने में भी पेयर करो।
ठीक है सर।
और कोई डाउट्स किसी को? क्लियर है? चलिए, और अभी पेयर करने का भी प्रोसीजर बताया, पेयर कैसे करते हैं देखो जैसे देखा था वो भी यहाँ पे क्लियर हुआ। किसी का मैडम का क्वेरी था, सेल दिस आइटम करेंगे, पेयर को सर्च करके आगे जाके ऑथराइजेशन नंबर वगैरह डिटेल्स डालना है और सब कर देना है, आपका प्रोडक्ट पेयर हो जाएगा। क्लियर है डाउट्स आज के क्लास का, या और कोई डाउट्स है?
नहीं सर, क्लियर है।
सर।